गाइस 5 जनवरी 2024 को facebook का एक बहुत बड़ा अपडेट आया था और उसके बाद बहुत सारे चीज चेंज हुए हैं। अगर आप एक छोटी सी गलती करोगे तो आपका मोनेटाइजेशन रिजेक्ट कर दिया जाएगा, चाहे भैया आप ओरिजिनल क्रिएटर हो, चाहे आप कॉपी पेस्ट क्रिएटर हो, चाहे आप मिस कंटेंट क्यों ना बनाते हो। भैया देखिए 5 जनवरी के अपडेट के बाद बहुत सारे कंफ्यूजन आए हैं। कोई कर रहा है भैया अर्निंग बढ़ जाएगा, कोई कह रहा है भैया अर्निंग घट जाएगा, कोई कह रहा है भैया कॉपी पेस्ट वाले अब झंड हो जाएंगे, उनका एक भी रुपया अर्निंग नहीं होगा। तो बाबू मेरे, सबसे पहले आपको एल्गोरिदम को समझना होगा। अगर आप एल्गोरिदम को बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ जाओगे ना, फिर आपको पता चलेगा कि भैया ये चेंज क्या हुआ है और आपको इससे अर्निंग बढ़ेगा, नुकसान देखने को मिलेगा और क्या-क्या होगा और कौन-कौन सी गलती नहीं करना है, सारा चीज को एकदम डिटेल में समझेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपको यह समझना होगा कि 5 जनवरी से पहले कौन सा रूल एंड रेगुलेशन लागू था, क्योंकि जब तक आप पहले वाले चीजों को नहीं समझोगे जब तक आपको बाद वाले चीजों का कैसे पता चलेगा, ठीक है। तो सबसे पहले 5 जनवरी से पहले क्या होता था कि जो आपका अर्निंग होता था ना, वो टोटली आपके एड पर डिपेंड करता था। मतलब आपके जितने ज्यादा वीडियो पे एड चलते थे उतना ज्यादा आपका अर्निंग होता था, ठीक है। तो जब आपका वीडियो पे एड कब चलता था वो बहुत सारे चीजों पर डिपेंड करता था। सबसे पहले आपके वीडियो का ड्यूरेशन पर डिपेंड करता था, आपका वीडियो जितना लंबा होता था उतना ज्यादा एड चलता था। दूसरा आपके वीडियोज के कैटेगरी पे डिपेंड होता था, भैया आपका वीडियो का कैटेगरी किस प्रकार से, आप किस प्रकार का वीडियोज बना रहे हो उस पर भी बहुत ज्यादा डिपेंड करता था। आपके वीडियो पर टाइटल का डिपेंड करता था, अगर टाइटल में आत्महत्या, सुसाइड या कोई भी भड़कीला चीज लिखते थे उस पर डेफिनेटली अर्निंग कम होता था। उसके बाद ऑडियंस रिटेंशन पर डिपेंड करता था, क्योंकि भैया अगर मैंने वीडियो बना दिया 20 मिनट का तो 20 मिनट में 3 ऐड चल रहे हैं, लेकिन भैया जब तक मेरे ऑडियंस 20 मिनट तक वीडियो को देखेंगे नहीं तब तक 3 ऐड कहां से चलेंगे। तो भैया अगर पहले ही स्किप कर दे रहे थे तो 2 ऐड चल रहा था तो अर्निंग कम होता था। उसके बाद टोटली फंडा होता था आरपीएम, सीपीएम, ठीक है, ये सारे चीजों पर डिपेंड करता था कि कितने मेरे वीडियो पे आरपीएम है, कितने सीपीएम है, ये सारे चीजों पर डिपेंड करता था। लेकिन जैसे ही 5 जनवरी का अपडेट आया ये सारे चीजों को हटा दिया गया, ठीक है। अब facebook बोला ये सब चीजों को मान्यता नहीं देंगे, अब हम नया रूल एंड रेगुलेशन से चलेंगे, ठीक है। तब देखिए 5 जनवरी के बाद जो न्यू अपडेट हुआ है उसमें बहुत सारे चीज बदला है। सबसे पहले facebook सीधा बोला है कि अब आपका जो अर्निंग होगा ना वो आपके एलिजिबल वीडियोस पे होगा और आपके व्यूज के हिसाब से हम आपको पैसे देंगे। लेकिन मैं आपको लिटरली बताऊं, ये आपको चूतिया बनाने का एक तरीका है और कुछ भी नहीं है, ठीक है। आपके व्यूज के हिसाब से पैसे देंगे, लेकिन उसमें बहुत लंबा लंबा टर्म्स एंड कंडीशंस facebook चिपका दिया है, ठीक है। अगर उसको आप अच्छे से नहीं समझोगे भैया आप बहुत ज्यादा पछताओगे। और कॉपी पेस्ट वाले क्या करेंगे ये भी मैं यहां पर सारा चीजों को लिख कर रखा हूं, तो सबसे पहले इसके बारे में समझ लीजिए, ठीक है।
तब facebook क्या किया, सबसे पहले बोला भैया आपके एलिजिबल वीडियो पर जितने व्यूज आएंगे, ठीक है, उस हिसाब से हम आपको पैसे देंगे। तो भैया एलिजिबल वीडियो का मतलब आपको समझ में आ रहा है, आपको तो लग रहा होगा मैंने वीडियो डाला उस पर अर्निंग बढ़ना स्टार्ट हो जाए, नहीं, सबसे पहला टर्म्स एंड कंडीशंस इस असुरा है, ठीक है। एलिजिबल वीडियो का मतलब होता है अगर आप कोई भी सेंसिटिव कंटेंट डालते हो, ठीक है, अगर कोई भी आप सेंसिटिव कंटेंट डालते हो, कोई भी वायलेशन वाला कंटेंट डालते हो, ठीक है, या फिर कोई भी ऐसे कंटेंट को डालते हो जो कि facebook के कम्युनिटी गाइडलाइंस के हल्का सा भी अगेंस्ट है, वो आपका एलिजिबल वीडियो नहीं माना जाएगा, उस पर अर्निंग ही नहीं होगा, ठीक है। तो भैया एलिजिबल वीडियो का ये मतलब होता है। दूसरा में अब facebook का करना है आपके वॉच ऑडियंस, वॉच टाइम जो होता है ना, ऑडियंस रिटेंशन, उस पर आपका वीडियो बहुत ज्यादा डिपेंड करेगा, क्योंकि जब तक आपके वीडियो पे वॉच टाइम ऑडियंस रिटेंशन नहीं आएंगे तब तक क्या होता है facebook का फंडा, अगर आप वीडियो देखने के लिए स्टार्ट करोगे तो भैया 10 सेकंड या 20 सेकंड या 50 सेकंड के बाद आपके वीडियो पे ऐड चलेगा, और फिर जैसे ही आपकी वीडियो खत्म होगी लास्ट में आपकी वीडियो पे ऐड चलेगा। लेकिन भैया जब तक आपकी वीडियो कोई देखेगा ही नहीं तब तक आपके वीडियो पे कहां से ऐड चलेगा, चाहे आपके 50 मिलियन व्यूज काहे नहीं चले जाए, भैया आपका अर्निंग कम ही होगा। तो मोटा मोटी आपके वॉच टाइम पे बहुत ज्यादा डिपेंड करेगा, जिसको ऑडियंस रिटेंशन बोला जाता है। उसके बाद facebook कुछ भी बोल दे, कैटेगरी पर एकदम डिपेंड करेगा, ठीक है। अगर आपका बैंकिंग रिलेटेड कैटेगरी है, अर्निंग रिलेटेड कैटेगरी है, टेक का कैटेगरी है, डेफिनेटली आपका अर्निंग हाई होगा, ठीक है। Facebook ये सारा टर्म्स एंड कंडीशन चिपका के रखा। उसके बाद जो देखिए मेन बदलाव हुआ है ना, वो अब आपके वीडियो का रिएक्शंस भी देखा जाएगा, ठीक है। अगर आपके वीडियो पे ज्यादा लाइक्स आ रहे हैं, ज्यादा कमेंट कर रहे हैं, ज्यादा इंगेजिंग वीडियो शेयर बहुत लोग कर रहे हैं, तब भैया आपका अर्निंग और ज्यादा बढ़ेगा, ठीक है। और ये जो है केवल आरपीएम और सीपीएम ये सारे फंडे को हटाया गया है, मतलब अब आपको facebook दिखाएगा नहीं कि भैया आपके वीडियो पे कितने ज्यादा व्यूज आ रहे हैं, कितना आरपीएम बन रहा है, कितना पैसा देना है, कितना परसेंट देना है, ये सारा का सारा राइट्स facebook के पास रखेगा। अब क्या करेगा facebook, आगे समझिए, ठीक है। अगर देखिए खतरा किनको है, अगर आप कॉपी पेस्ट करते हैं, ठीक है, अगर आप कॉपी पेस्ट करते हैं एकदम एस टू एस का क्या मतलब होता है, एकदम सेम टू सेम भैया किसी की वीडियोज को उठाते हैं और भैया सीधा का सीधा क्या करते हैं, अपलोड कर देते हैं, ठीक है। अगर सीधा अपलोड कर देते हैं तो बाबू मेरे ये जो है facebook के कम्युनिटी गाइडलाइंस के अगेंस्ट है, इस पर कुछ भी अर्निंग नहीं होगा। अब कुछ लोग बोलेंगे भैया हम तो पैसे कमा रहे हैं। जी हाँ बाबू, आप पैसे कमा इसलिए रहे हैं ना क्योंकि facebook का एल्गोरिदम आपके वीडियोज को नहीं पकड़ा है। जिस वक्त facebook का एल्गोरिदम आपके वीडियोज को पकड़ लेगा और बोलेगा भैया ये कॉपी पेस्ट है, ठीक है, अगर जैसे ही पकड़ लिया कि ये कॉपी पेस्ट है, आपके वीडियोज पे सीधा डिलीट करेगा और अर्निंग रिस्ट्रिक्टेड या फिर अर्निंग लिमिटेड कर देगा, ठीक है। तो अगर देखिए भैया एकदम सेम टू सेम कर रहे हो तो भैया खतरा तो है आपको, ठीक है। उसके बाद कर लेते हैं वॉइस ओवर। अगर कोई भी अपने वीडियोज पर वॉइस ओवर करते हैं या फिर कोई ऐसा वीडियो बनाते हैं जिसमें रोस्ट कैटेगरी यूज करते हैं, फुटेज को यूज करते हैं, उसके पीछे से वॉइस देते हैं, उनका अर्निंग कम होने वाला है, ठीक है, उनका अर्निंग कम होगा।
उसके बाद अब देखिए खतरा मेन किस पर मंडराया है, खतरा मंडराया ग्रुप शेयरिंग वाले बंदे पे, ठीक है। जो भी मूवी क्लिप फलना ढमकाना कुछ भी ऐसा वैसा तितिम्मा करते हैं facebook पे, ठीक है। और उनके पास क्या होता है, ग्रुप होता है, क्योंकि मूवी क्लिप वाला जितना भी पेज होता है ना वो भैया पाँच से सात दिन ही मोनेटाइज होता है, उससे ज्यादा नहीं होता है। तो वो क्या करते हैं, सीधा उनके पास दो मिलियन तीन मिलियन वाला ग्रुप होता है, उनमें शेयर कर देते हैं और भैया एक ही दिन में दस मिलियन व्यूज, ठीक है, एक ही दिन में बीस मिलियन व्यूज, एक ही दिन में पचास मिलियन व्यूज ले लेते हैं, ठीक है। वो होता है ग्रुप शेयरिंग से, ठीक है। तो भैया ग्रुप शेयरिंग जब आप करोगे तो आपके वीडियो पे रिएक्शंस कहां से आएंगे, ठीक है, आपके वीडियो पे रिएक्शंस नहीं आएंगे, मतलब आपके वीडियो पे लाइक कम आएंगे, शेयर कम आएंगे, कमेंट कम आएंगे, तब भैया आपका अर्निंग जो है ना एकदम ठप हो जाएगा, आपका अर्निंग डाउन हो जाएगा। तो भैया अगर वॉइस ओवर वाला चैनल है, ये सब वाला चैनल है, तो अर्निंग थोड़ा सा ठप होगा, ठीक है, अर्निंग थोड़ा सा कम होगा। क्योंकि देखिए यहां पर समझिए, अगर कोई भी बंदा कॉपी पेस्ट करता है ना तो उस पर भैया आप क्या करोगे, अगर अपने वीडियो पे व्यूज तो ले आओगे, ठीक है, तो बोलोगे भैया facebook बोला है कि व्यूज के अनुसार पैसे देंगे, नहीं, व्यूज के अनुसार पैसा देगा तो उसमें आपका रिएक्शन देखेगा कि कितने आपके वीडियो पे लाइक आ रहे हैं, कितने आपके वीडियो पे कमेंट आ रहे हैं, कितने लोग आपके वीडियो को शेयर कर रहे हैं, कितने लोग आपके वीडियो पे इंगेज कर रहे हैं, ठीक है। वहीं अगर कोई भी ओरिजिनल क्रिएटर है तो उसका तो भैया लाइक भी अच्छा खासा आएगा, शेयर भी अच्छा खासा आएगा और कमेंट तो लोग भर भर के करेंगे, तो उनका अर्निंग डेफिनेटली हाई होगा, ठीक है। तो अगर आपको कोई बताता है भैया ये हो जाएगा वो हो जाएगा, ऐसे अर्निंग होगा वैसे अर्निंग होगा, तो ऐसा कोई बात नहीं है। टोटली जो है ना इस चीजों के ऊपर डिपेंड करेगा। अगर आप इस चीजों को लेकर चलते हो भैया, ना ही आपके मोनेटाइजेशन में कोई प्रॉब्लम होगा, ना ही आपका मोनेटाइजेशन रिजेक्ट होगा और आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और एक प्यारा सा कमेंट कर दो यार, क्योंकि इस चीज भी रिएक्शन पे करता है, और वीडियो को शेयर वगैरह भी कर दो। अगर आपने यहां तक वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत।